हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं निदा और मैं आज आप सभी को बताने जा रही हूं जो कि सभी लड़कियों के लिए और लेडीज़ के लिए है। तो वीडियो को स्किप ना करें और पूरा ज़रूर देखें क्योंकि बहुत अच्छी जानकारी है जो कि सबको पता होनी चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप कंसीव करना चाहती है तो भी आपको ये पता होना चाहिए और अगर आप कंसीव नहीं करना चाहती है तो भी ये जानकारी आपको होना चाहिए। तो आज हम बात कर रहे हैं ovulation के बारे में, यानी कि आपके जो एग हैं आपकी बॉडी में, जो आपके ovary से जो एग रिलीज़ होता है हर महीने, वो अंडा कब निकलता है, यानी कि आपकी जो बच्चेदानी है, आपका जो यूट्रस का मुंह है वो कब खुलता है, कब आपका ovulation होता है। तो ovulation सबसे मेन चीज़ है, ovulation का जानना। तो आपका ovulation का मतलब पहले आपको मैं बता दूं, ovulation होता क्या है, ovulation होने पर आपकी बॉडी में क्या-क्या चेंजेस आते हैं। जब आपको ovulation हर लड़की को, हर महिला को हर महीने होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि जब आपका ovulation होता है तो आपके अंदर क्या-क्या, आपकी बॉडी में क्या-क्या चेंजेस आते हैं, आपको क्या-क्या अपने अंदर सिम्टम्स देखने के लिए मिल सकते हैं। और अगर आप कंसीव करना चाहती हैं तो ovulation टाइम पर अगर आप इंटरकोर्स करती हैं, संपर्क बनाती हैं, तो उस टाइम पर आप आसानी से कंसीव कर सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज मैं बताने जा रही हूँ कुछ ऐसे लक्षण जिससे आप पता लगा सकती हैं कि आपका ovulation हो रहा है और आप माँ बन सकती हैं। तो देखिए, सबसे पहला सिम्टम क्या होता है, जब ovulation होता है तो ovulation टाइम पर क्या होता है, हाई एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन की वजह से ovulation होता है। उन, उस टाइम पर क्या होता है, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ जाता है, इसकी वजह से आपका ovulation होता है। तो ovulation सबसे पहले मैं आपको बता दूं ovulation होता क्या है, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए। देखिए, लेडी के, हर महिला के बॉडी में एग बनता है, वो एग बनने में कम से कम टेन टू फोर्टीन डेज लग जाते हैं। वो एग पूरा बनकर जब तैयार होकर जब वो फूटता है, वो निकलता है, उस एग के निकलने को ovulation कह, कहते हैं। यानी कि आपकी बॉडी से एग रिलीज होता है, आपके ovary से एग रिलीज का होने का मतलब कहलाता है ovulation टाइम। इसको हम फर्टाइल डेज भी बोलते हैं क्योंकि इस टाइम पर अगर आप, आप संपर्क बनाते हैं तो आप आसानी से कंसीव कर सकते हैं। ये जो एग रिलीज होता है, यानी कि जो ovulation होता है, ये एग सिर्फ 24 घंटे के लिए ही जिंदा रहता है, उसके बाद अपना आप ये डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो ovulation आपको समझ में आ गया क्या होता है। ovulation का मतलब है ovary से एग का रिलीज होना, अंडा निकलना। अंडा कब निकल रहा है, तो ये आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि ovary से अंडा यानी कि एग कब रिलीज होता है। हर लेडी को होता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, देखिए किसी, हर किसी की पीरियड साइकिल अलग-अलग होती है। पीरियड साइकिल में किसी की 28 डेज़ की पीरियड साइकिल होती है, किसी की 30 डेज़ की पीरियड साइकिल होती है, किसी की 32 डेज़ की पीरियड साइकिल होती है। तो सबकी पीरियड साइकिल अलग-अलग होती है। तो जिसकी पीरियड साइकिल अलग है तो आपका ovulation भी अलग होगा। तो ovulation आप कैसे पता करेंगे आपका ovulation कब होगा? तो देखिए, सबसे पहले चीज़ मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जिनकी 28 डेज़ की पीरियड साइकिल है, जिनको 28 डेज़ में पीरियड्स आ जाते हैं, उनका ovulation होता है चौदहवें दिन। अब कौन सा चौदहवां दिन भाई, फोर्टीन्थ, कौन सा फोर्टीन्थ डे, ये भी आपको समझ नहीं आएगा। तो देखिए आपको कैसे काउंट करना है, ovulation कैसे काउंट करना है। तो जिस दिन आपको पीरियड स्टार्ट हुए हैं उस दिन को आपको फर्स्ट डे काउंट करना है। तो आपको यहाँ से लेकर के आपको फोर्टीन्थ डे पर आपका ovulation होगा, जिनके 28 डेज में पीरियड्स आ जाते हैं। अब जिनकी 30 डेज की पीरियड साइकिल है, यानी कि आपको अगर एक तारीख को पीरियड हुआ है तो आपको नेक्स्ट एक तारीख को पीरियड होगा। तो इसमें आपका ovulation कब होगा? तो इसमें आपका ovulation होगा सिक्सटीन्थ डे पर। तो अब आपको काउंट कैसे करना है, यानी कि आपकी अगर एक तारीख को पीरियड स्टार्ट हुआ है तो आपको उसका पहला दिन काउंट करना है। तो पहला दिन आपको काउंट करना है इस दिन से लेकर आपका सिक्सटीन्थ जो आपका सिक्सटीन्थ डे जो आपका आएगा उस दिन आपका ovulation होगा। ऐसे ही आपकी 32 डेज की है तो आपका एटीन्थ डे पर ovulation होगा। आपको ऐसे ही काउंट करना है। काउंट कर, काउंट करना मैंने आपको बता दिया है। तो आपका देखिए ovulation एक दिन पहले भी और एक दिन बाद में भी हो सकता है। जैसे कि फोर्टीन डे से थर्टीन डे को, थर्टीन्थ को भी आपको हो सकता है, फोर्टीन्थ या फिफ्टींथ को भी आपको हो सकता है। तो काउंट करने का तरीका मैंने आपको बता दिया है, आपको समझ में आ जाएगा आपके फर्टाइल डेज कौन से हैं। अब आपको जब एग रिलीज होता है, जब अंडा रिलीज होता है आपकी ovary से, तब आपको आपकी बॉडी में क्या क्या चेंज, चेंज, ये तो आपने जैसे काउंट कर लिया, मान लीजिए आपको पता चल गया कि आपके ovulation इन दिनों में होगा, लेकिन आपको पता कैसे चलेगा कि हमारी बॉडी से एग रिलीज हो गया है या एग रिलीज होने वाला है? तो आपको क्या-क्या लक्षण दिखाई देंगे। देखिए, जब आपका ovulation टाइम आता है तो सबसे पहले आपका टेम्परेचर थोड़ा सा हल्का सा बढ़ जाता है, एक डिग्री, सिर्फ एक डिग्री आपका टेम्परेचर बढ़ता है। तो उस टाइम पर आपको फीवर जैसा फील हो सकता है, मतलब आपकी बॉडी गर्म लगती है, फीवर नहीं होता है लेकिन आपको बॉडी गर्म फील होती है। तो ये ovulation का सिम्टम है, आपको मतलब है आपकी बॉडी से एग रिलीज होने वाला है या फिर हो गया है, तो ये आपको उस टाइम पर होगा। दूसरी चीज़ हेडेक, जैसे माइग्रेन वाला हेडेक होता है, मतलब इतने हिस्से में आपको दर्द होता है, कभी इतने हिस्से में आपको दर्द होता है, कभी बहुत तेज़ सर में दर्द होता है, तो ये भी ovulation टाइम पर होता है। जब आपका एग रिलीज होने वाला होता है उस टाइम पर क्या होता है, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल और जो आपके हार्मोन है एफ एस एच, एल एच, इन सब का लेवल क्या होता है, काफ़ी पीक पर होता है, बढ़ जाता है। तो जिसकी वजह से आपके जो है ये एक्सेसिव हार्मोन की वजह से होता है आपके सर में दर्द। तो ये आपको जब हो तो मान लीजिए, समझ लीजिए कि आपका ovulation होने वाला है या आपका ovulation स्टार्ट हो गया है। इसके अलावा आपको जब आपका ovulation होने वाला होता है या ovulation चल रहा होता है तो उस टाइम पर आपको ब्रेस्ट टिंगलिंग, यानी कि आपको बहुत मतलब सेंसिटिव ब्रेस्ट आपको फील होती है, आपको ब्रेस्ट में पेन फील हो सकता है, तो ये ovulation का लक्षण है। इसके अलावा नंबर चार, क्या होता है आपके, जैसे कभी-कभी आपने देखा होगा कि जैसे आपने रिंग पहनी हुई है तो आपको लगता है आप मोटे तो नहीं हो गए, तो रिंग आपकी थोड़ी टाइट हो जाती है। तो ये एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन का लेवल बढ़ता है जब आपका अंदर हार्मोन्स पीक पर होते हैं, तब आपको ये सब चीज़ें आपको होती हैं। इसके अलावा नंबर चार, पेट में हल्का सा दर्द यानी कि ब्लॉटिंग होना, मतलब आपको बार-बार ऐसा लगेगा जैसे गैस बन रही है। तो ये जो होगा ये भी ovulation जब आपको होने वाला होता है एक दिन पहले से आपको स्टार्ट हो जाता है, ये ज़्यादातर होता ही है, सभी को होता है। तो जैसे कॉन्स्टिपेशन भी आपको हो स-, हो जाता है कभी-कभी, मतलब जब आपके हार्मोन्स फ्लैक्चुएट होते हैं तो आपका कॉन्स्टिपेशन और पेट में हल्का सा दर्द आपको फील हो सक-, सक-, हो सकता है। क्योंकि क्या होता है देखिए, हर महीने एग जो रिलीज़ होता है, एक तो राइट ovary होती है और एक लेफ्ट ovary होती है। तो हर महीने आपकी अलग-अलग ovary से एग रिलीज़ होता है, यानी कि कभी आपकी लेफ्ट ovary से रिलीज़ होगा तो अगले महीने आपको राइट ovary से रिलीज़ होगा। तो आपको कभी या तो लेफ्ट साइड आपको हल्का सा हल्का सा हल्का सा दर्द फील हो सकता है और थोड़ी देर में ठीक हो जाता है, या फिर राइट साइड में आपको दर्द फील हो सकता है। तो ये ovulation का लक्षण है, यानी कि आपका एग रिलीज़ हो गया है या होने वाला है। इसके अलावा आपको क्या होता है, स्टमक पेन मैंने आपको बता दिया है, प्रिकिंग सेंसेशन यानी कि जैसे हल्का सा खिंचाव सा फील होता है पेट में, तो ये भी ovulation का लक्षण है। इसके अलावा आपको बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब ज़्यादातर लेडीज़ को होता ही है ovulation टाइम पर आपको बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज होता है। और ये डिस्चार्ज जो होता है थोड़ा अलग होता है, यानी कि ovulation वाला डिस्चार्ज होता है, एक तो ये ट्रांसपेरेंट होता है और चिपचिपा होता है, बिल्कुल पानी जैसा होता है। तो आपको इससे आसानी से आप पहचान सकती हैं कि आपका ovulation होने वाला है या आपका ovulation चल रहा है, ovulation टाइम आपके फर्टाइल डेज चल रहे हैं। तो आपको ये सारे सिम्टम्स अगर दिख रहे हैं और आप कंसीव करना चाहती हैं तो इन दिनों में अगर आप संपर्क बनाती हैं तो आप आसानी से कंसीव कर सकती हैं। अगर आप कंसीव नहीं करना चाहती हैं तो इन दिनों में आप इंटरकोर्स करना अवॉइड करें। इसके अलावा आपकी जो है साथ आपकी जो सर्विक्स की पोजीशन है वो थोड़ी चेंज हो जाती है। देखिए ये हर किसी को समझ में नहीं आएगा, क्योंकि क्या होता है सर्विक्स की थोड़ा सा जो शुरू का हिस्सा होता है वो थोड़ा इस टाइप से मुड़ा हुआ होता है, लेकिन जब आपका ovulation होता है, एग रिलीज होता है, वो बिल्कुल सीधा हो जाता है। और आपको सर्विक्स थोड़ी सॉफ्ट अगर आप टच करके फील करेंगी तो आपको मतलब बिल्कुल लिप्स जैसी सॉफ्ट आपको दिखाई देगी। तो इसका मतलब है आपका ovulation टाइम आ गया है, आपका एग रिलीज हो गया है। और इसके अलावा नंबर आठ, आपको सेक्सुअल डिज़ायर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है उस टाइम पर, आपको खुद ही फील होगा। तो ये सारे जो सिम्टम्स हैं ये ovulation के सिम्टम्स हैं। तो आपका एग रिलीज़ हो गया है, एग रिलीज़ होने वाला है, तो ये सारे सिम्टम्स अगर आपको फील हो रहे हैं तो उस टाइम पर आप अगर कंसीव करना चाहती हैं तो आप इंटीमेट ज़रूर हों। अगर आप कंसीव नहीं करना चाहती हैं तो इन दिनों को आप ज़रूर अवॉइड करें। तो ये फर्टाइल डेज़ हैं, इनसे आप आसानी से इन दिनों में आप कंसीव कर सकती हैं। इसमें क्या होता है, बॉडी जो एग रिलीज़ होता है सिर्फ 24 आवर के लिए ज़िंदा रहता है, लेकिन अगर आप इस टाइम पर इंटीमेट होती हैं तो उस टाइम पर आपकी बॉडी पूरी तरीके से तैयार होती है माँ बनने के लिए, आपकी बॉडी बिल्कुल तैयार होती है कंसीव करने के लिए। तो इस टाइम पर आप आसानी से कंसीव कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप सभी को चीज़ें समझ में आ गई होगी और ये वीडियो पसंद आई होगी। इसके अलावा आप कुछ भी पूछना चाहें तो आप उसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you so much.